हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है सोशल स्टडी चैनल में। तो दोस्तों, एक और नया वीडियो के साथ मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। दोस्तों, आज हम अर्थशास्त्र विकास पाठ एक के दस छोटे प्रश्नों को उत्तर जानेंगे। दोस्तों, आज मैं आपको एक नंबर वाले एक नंबर क्वेश्चन के साथ साथ आपको दो नंबर वाले भी क्वेश्चन कराने वाला हूँ। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, अगर आपने हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा तो आप प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हो। तो दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन है, भौतिक पर्यावरण के अंग का नाम बताओ। तो दोस्तों, इसका आंसर है भूमि, जल, वायु इत्यादि। तो दोस्तों, जो अगला क्वेश्चन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो करते हैं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर टू, पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है? जैसा कि आप जानते होंगे कि भारत का पड़ोसी देश बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका और पाकिस्तान है। तो दोस्तों, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान का स्थिति भारत से बेहतर नहीं है और श्रीलंका का जो स्थिति है भारत से बेहतर है, इसलिए इसका आंसर है श्रीलंका। तो दोस्तों, अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, वन और जल किस प्रकार का संसाधन का उदाहरण है? तो दोस्तों, वन और जल नवीकरणीय संसाधन का उदाहरण है, क्योंकि वन में कोई भी चीज़ व्यर्थ नहीं जाता है, चाहे वो पेड़ का पत्ता हो या फिर जानवरों का मलमूत्र हो, वह किसी न किसी काम के ही आ जाता है। जानवरों का मलमूत्र पेड़ के उगने में सहायता करता है, पेड़ के पत्ते जानवर खाते हैं, जानवरों को फिर शेर उर खा लेता है। इस प्रकार से कोई भी चीज़ व्यर्थ नहीं जाता है। यदि अगर हम जल को ही ज़मीन में फेंक दें तो वो व्यर्थ नहीं जाता है, वो ज़मीन अपने अंदर ले लेता है। तो दोस्तों, अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, क्या मानव विकास के लिहाज से भारत सर्वोच्च स्थान पर है? तो दोस्तों, इसका आंसर है नहीं। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं जो भी नया वीडियो ना सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, साक्षरता दर कितने से कितने वर्ष की आयु की जनसंख्या को मापता है? तो दोस्तों, इसका आंसर है सात वर्ष या उससे अधिक वर्ष की जनसंख्या को। तो दोस्तों, अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, औसत आय से क्या अभिप्राय है? दो, तो दोस्तों, इसका आंसर है किसी देश की कुल आय को कुल जनसंख्या से भाग देकर जो आय प्राप्त होती है उसे औसत आय कहते हैं। तो दोस्तों, अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, समृद्ध देश किसे कहते हैं? तो दोस्तों, इसका आंसर है वे देश जिनकी 2004 में प्रति व्यक्ति आय दस हज़ार छियासठ डॉलर प्रति वर्ष या उससे अधिक हो, वह देश समृद्ध देश कहलाता है।
दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी मैं नया वीडियो बनाऊँ सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दोस्तों, अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, निम्न आय देश किसे कहते हैं? तो दोस्तों, इसका आंसर है वे देश जिनकी प्रति व्यक्ति आय 825 डॉलर प्रति वर्ष या उससे कम है, उन्हें निम्न आय देश कहा जाता है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और कमेंट करना ना भूलिए। तो दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत कौन से देश के वर्ग में आता है? तो दोस्तों, इसका आंसर है निम्न वर्ग के देश। तो दोस्तों, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आज का लास्ट क्वेश्चन है, तो करते हैं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर दस, ऊर्जा के कोई दो परंपरागत स्रोत के नाम बताएं। तो दोस्तों, इसका आंसर है पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा। दोस्तों, अगर आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और कमेंट करना ना भूलना। और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।